Hi guys, welcome to EasyFi presents crypto news. जो हमारे बैंकिंग बैन है वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल में चला गया है। सिंस सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी बता दिया था कि इंडिया में बैंकिंग बैन करना is undemocratic, तब भी बैंक्स जो है वो बैकफुट पर नहीं जा रहे हैं। Banks and RBI continuously crypto exchanges and crypto के जो यूज़र्स हैं उन्हें डिस्टर्ब कर रहे हैं। वो एक ना एक नहीं तो दूसरे तरह से क्रिप्टो यूज़र्स के लिए कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट करते रहते हैं। रिसेंटली आपने देखा होगा कि जितनी भी इंडिया की बड़ी क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंजेस हैं, चाहे वो CoinSwitch कुबेर है, चाहे WazirX है, चाहे CoinDCX है, सभी एक्सचेंजेस पर UPI का ऑप्शन एनेबल नहीं है। सिंस इंडिया में majority of the transactions via UPI होती हैं, तो यूज़र्स को बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी हो रही है एक्सचेंजेस में अपने पैसे डिपॉजिट करने के लिए। यूज़र्स अपने पैसे UPI के थ्रू विड्रॉ या फिर डिपॉजिट नहीं कर पा रहे और जो इंस्टेंट ट्रांजैक्शन UPI का काम था वो अपना काम तरीके से नहीं कर पा रहा। इसका रीज़न बैंक्स ने ये दिया है कि सिंस are crypto की रेगुलेशन नहीं है तो वो क्रिप्टो को UPI का एक्सेस नहीं दे सकते। एक्सचेंजेस ने क्लियरली अपनी स्टेटमेंट्स में ये बताया है कि बैंक से वो रेगुलरली बात करने की कोशिश कर रहे हैं और उन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हैं, पर वो है कि वो सुनने को राज़ी ही नहीं है। ये जो फाइट है Indian banks versus Indian crypto currency exchanges वो बढ़ती ही जा रही है एंड इस सब में जो पिस रहा है वो एवरेज क्रिप्टो इन्वेस्टर है, जो या तो किसी वजह से अपनी रैली मिस कर जाता है या फिर उसे ज़्यादा बड़े रेटों पर खरीदना पड़ता है क्योंकि टाइम पर उसकी ट्रांजैक्शन प्रोसेस नहीं हो पा रही। इस सब के चलते बैंक्स जो लोगों को अपना पैसा ही अपने तरीके से यूज़ करने से रोक रहे हैं रेगुलेशन के नाम पर। वहीं सिंस इंडिया में कुछ कहीं पर भी क्लियरली ये नहीं है कि crypto ban है या इलीगल है, सो एक लीगल डिजिटल एसेट को खरीदने के लिए इतनी ऑब्लिगेशंस क्यों? और जहां पर RBI ने भी अपने सर्कुलर में कहा रखा है कि वो सुप्रीम कोर्ट की रिस्पेक्ट करते हैं और सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली कहा है कि इंडिया में फ्रीली ट्रेड हो सकती हैं क्रिप्टो करेंसीज जब तक कोई रेगुलेशन ना आए, तो बैंक्स क्यों रोक रहे हैं और इसका क्या फ्यूचर हो सकता है? एक्सचेंजेस जो हैं वो कॉन्टीन्यूसली इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने में लगे हुए हैं कि वो जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शंस अनेबल कर सकें। और UPI since most rapidly used mechanism है फॉर स्मॉल पेमेंट्स, तो उसके लिए उसका इंटीग्रेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ़िलहाल आप IMPS और RTGS use कर सकते हैं अगर आपको एक्सचेंजेस में अपने पैसे डिपॉजिट करने हैं। बट सिंस ये जो मैकेनिज्म हैं या जो ये डिपॉजिट प्रोसेसेस हैं ये थोड़े से अपने आप में स्लो हैं, इसलिए ये कुछ टाइम लेते हैं जिसमें इन्वेस्टर्स का लॉस हो रहा है। हम इंडियन गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि वो जल्दी से जल्दी अपनी रेगुलेशन लेकर आए ताकि इंडियन जो क्रिप्टो इन्वेस्टर्स हैं उनका नुकसान ना हो और वो अपने मन चाहे अगर ट्रेड्स करना चाहें तो कर लें। जैसे कि अगर अभी डिप चल रही है, अगर वो ख़रीदना चाहते हैं तो उनके पैसे डिपॉजिट हो जाएँ इससे पहले कि प्राइजेस दोबारा ऊपर चले जाएँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and hit the bell icon and हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप इस सब के बारे में क्या सोचते हैं। Thank you guys, bye bye, see you next time.